नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand बंद फ्लॉप, नियोजन नीति के खिलाफ यूथ एसोसिएशन का बंद बेअसर। Jharkhand में नई नियोजन नीति के विरोध में यूथ एसोसिएशन का Jharkhand बंद पूरी तरह से फ्लॉप रहा। ये तस्वीर Jharkhand बंद के दिन Ranchi के कचहरी चौक की है, जहां स्थिति सामान्य देखी गई। Jharkhand बंद के दिन भी Ranchi की सड़कों पर आवाजाही हर रोज की तरह सामान्य ही देखी गई। खास बात यह है कि नई नियोजन नीति के विरोध में Jharkhand यूथ एसोसिएशन की ओर से बंद का आह्वान तो किया गया था, लेकिन बंद समर्थक सड़क पर उतरे ही नहीं। बंद समर्थक भले ही सड़क पर ना उतरे हो, लेकिन Ranchi पुलिस पूरी तरह से तैयार थी। Ranchi के हर चौक चौराहे पर पुलिस जवान गश्ती में रहे। हरमू बाईपास के पास ही आवाजाही आम दिनों की तरह ही देखने को मिली। वहीं चौक के किनारे पुलिस बल भी खड़े देखे गए। बता दें, बिरसा चौक जहां Jharkhand बंद के दिन सुबह सुबह की स्थिति बेहद ही सामान्य देखी गई। नियोजन नीति को लेकर Ranchi के स्कूल बंद। साठ चालीस वाली नियोजन नीति के खिलाफ Jharkhand यूथ एसोसिएशन ने सोमवार को Jharkhand बंद बुलाया। बंद को देखते हुए राजधानी Ranchi में लगभग एक हज़ार पुलिस बल की नियुक्ति की गई। इसमें रैपिड एक्शन फोर्स की दो company, rapid action police RAP, QRT, eco, महिला पुलिस व जिला पुलिस के हथियारबंद व लाठी पार्टी शामिल है। बंद को देखते हुए वज्र वाहन, रंगीन पानी का टैंकर व आंसू गैस की टीम को भी लगाया गया है। सिटी एसपी शुभांशु जैन ने सभी डीएसपी व थाना प्रभारी को सुबह से ही गश्ती करने का निर्देश दिया। इधर बंद के कारण कई स्कूल भी बंद रहेंगे। जमशेदपुर हिंसा के बाद सरकारी छुट्टियां रद्द, बीडीओ सीओ अलर्ट। जमशेदपुर में दो समुदायों के बीच हुई हिंसक झड़प के बाद सरकारी अधिकारियों की छुट्टियां रद्द कर दी गई। विधि व्यवस्था के मद्देनजर उपायुक्त ने यह फैसला किया है। उपायुक्त कार्यालय से जारी आदेश में कहा गया है कि जिले के पदाधिकारियों व पर्यवेक्षीय पदाधिकारियों के अवकाश रद्द किए जाते हैं। आदेश में यह भी कहा गया है कि कोई भी अधिकारी बिना अनुमति के मुख्यालय नहीं छोड़ेंगे। इसके साथ सभी प्रखंड और अंचल अधिकारी को अपने अपने क्षेत्र में अलर्ट रहने को कहा गया। इसी बीच कदमा के शास्त्री नगर ब्लॉक नंबर दो के समीप पत्थरबाजी करने वाले कई घरों को पुलिस ने चिन्हित कर लिया है। शुरुआती जांच में पाया गया है कि कई जगहों पर पत्थर के साथ साथ तलवार समेत अन्य हथियार भी रखे गए थे। दंडाधिकारी सह जमशेदपुर नोटिफाइड एरिया कमेटी के सिटी मैनेजर रवि भारती ने एक तलवार जब्त भी किया है। जमशेदपुर हिंसा के बाद बीजेपी नेता अभय सिंह हिरासत में। जमशेदपुर में हिंसा को लेकर पुलिस ने बीजेपी नेता अभय सिंह को हिरासत में ले लिया है। सोमवार को हिरासत में लेने के बाद उन्हें बिष्टुपुर थाना ले जाया गया। घटना को लेकर अब तक पुलिस साठ से अधिक लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। पुलिस हिरासत में लिए जाने के बाद अभय सिंह से विधायक सरजू राय ने बिष्टुपुर थाना में मुलाकात की। इसी बीच रैपिड एक्शन फोर्स ने जमशेदपुर में फ्लैग मार्च किया। बता दें, भाजपा नेता अभय सिंह ने कहा है कि न्यू रानी कुदर की घटना से ऐसा लगता है कि माहौल बिगाड़ने के लिए षड्यंत्र रचा गया है। इन्होंने जिला प्रशासन से मांग की है कि इस मामले में दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए।
तीन बाघों के साथ लौटा पलामू टाइगर का गौरव। Jharkhand के एकमात्र project tiger Palamu tiger project में बाघों की संख्या का खुलासा कर दिया गया है। प्रोजेक्ट टाइगर के 50 साल पूरे होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मैसूर में एक मेगा इन्वेस्ट के उद्घाटन के मौके पर पीटीआर में देश भर के इकतीस सौ सड़सठ बाघों के मुकाबले की पीटीआर में भी बाघ होने की घोषणा कर दी है। इसमें पीटीआर के बाघों की संख्या तीन होने का अनुमान है। हालाँकि अभी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। ग्रेडिंग के मामले में पलामू टाइगर रिजर्व को वेरी गुड दर्जा दिया गया। इससे पलामू टाइगर रिजर्व का खोया हुआ गौरव वापस लौट गया है। जमशेदपुर हिंसा के बाद इंटरनेट सेवा बंद। जमशेदपुर हिंसा मामले को लेकर इलाके में प्रशासन की ओर से इंटरनेट सेवा ठप कर दी गई है। वहीं रविवार शाम से ही वहां धारा एक लागू है। इलाके में तनावपूर्ण स्थिति बनी हुई है। स्थिति को नियंत्रित करने के लिए भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है। हिंसा की घटना को लेकर पुलिस ने 60 से अधिक लोगों को गिरफ्तार किया है। जमशेदपुर में बीजेपी नेता अभय सिंह को भी पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। सोमवार को हिरासत में लेने के बाद उन्हें बिष्टुपुर थाना ले जाया गया। मालूम हो कि शहर के कदमा शास्त्री नगर ब्लॉक नंबर दो में रविवार की शाम दो समुदाय आपस में भिड़ गए। इसी बीच पत्थरबाजी के साथ काफ़ी हंगामा हुआ। हंगामे के बीच युवकों में से किसी ने ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी है। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपी पूजा सिंघल पर आरोप तय। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में निलंबित आईएएस पूजा सिंघल की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। पूजा सिंघल का डिस्चार्ज पिटीशन खारिज होने के बाद ईडी की विशेष अदालत ने उस पर आरोप तय कर दिया है। अब पूजा सिंघल पर ट्रायल चलेगा और सजा सुनाई जाएगी। बता दें, मनी लॉन्ड्रिंग मामले में निलंबित आईएएस पूजा सिंघल पर पीएमएलए कोर्ट ने सोमवार को आरोप तय कर दिया। प्रवर्तन निदेशालय की विशेष अदालत ने पूजा सिंघल को आरोपी मानते हुए उन पर आरोप तय कर दिया है। बताते चले कि निलंबित आईएएस पूजा सिंघल ने अपने आप को निर्दोष साबित करने के लिए कोर्ट में डिस्चार्ज पिटीशन फाइल किया था, जिसके खिलाफ ईडी ने साक्ष्य पेश करते हुए यह साबित कर दिया है कि पूजा सिंघल पर जो आरोप लगाए गए हैं वह सभी सत्य हैं। Jharkhand बंद विफल, सड़क पर चहल पहल। नियोजन नीति के विरोध में सोमवार को Jharkhand बंद Ranchi में विफल रहा। दोपहर तक शहर के किसी भी इलाके में किसी तरह की कोई भी अप्रिय घटना की सूचना नहीं थी। शहर के मेन रोड, अपर बाजार, पंडरा समेत अन्य इलाकों की दुकानें, प्रतिष्ठान, बैंक, कचहरी, पेट्रोल पंप खुले रहे। रेल, बस और विमान सेवा भी सुचारू रूप से चलते रहे। सभी सरकारी एवं सार्वजनिक क्षेत्र के प्रतिष्ठान कार्य दिवस पर खुले रहे और अन्य दिनों की तरह कामकाज होता रहा। बता दें, शहर के सभी शिक्षण संस्थान एहतियातन तौर पर बंद रहे। बंद को लेकर Ranchi जिला प्रशासन की ओर से किसी भी तरह के उपद्रव से निपटने के लिए सुरक्षा के सभी तरह के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। बंद का आह्वान यूथ एसोसिएशन की ओर से किया गया था, जो Jharkhand में सरकार की ओर से साठ चालीस नियोजन नीति के आधार पर बहाली निकालने का विरोध कर रहा है। आरोप है कि इससे दूसरे राज्य के लोग नौकरी में आ जाएंगे।
Jharkhand में सरकारी शिक्षकों के तबादले की प्रक्रिया शुरू। Jharkhand में शिक्षकों के तबादले की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। सभी शिक्षकों को 18 अप्रैल तक human resource management system portal पर प्रोफाइल अपडेट करने का निर्देश दिया गया। 18 से ही स्कूलों में अधिक पाए गए शिक्षकों के तबादले के लिए आवेदन लिए जाएंगे। बता दें, ये शिक्षक 28 अप्रैल तक ऑनलाइन आवेदन दे सकेंगे। इनका तबादला जिला के अंदर होगा। वहीं गंभीर रूप से बीमार शिक्षकों के अंतर जिला स्थानांतरण की प्रक्रिया 25 अप्रैल से शुरू कर दी जाएगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी लगभग पूरी कर ली है। शिक्षा विभाग ने जिलों के माध्यम से शिक्षकों को निर्देश दिया है कि जिन शिक्षकों का एच आर एम एस पर प्रोफाइल नहीं बना है या फिर जिनका बना हुआ है, वे सभी 18 अप्रैल तक इसे अपडेट करा ले। 11 अप्रैल को भाजपा का सचिवालय घेराव। भाजपा 11 अप्रैल मंगलवार को सचिवालय घेराव करने वाली है। इसके लिए भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं का पहले प्रभात तारा मैदान में जुटान होगा, फिर वहां से जुलूस की शक्ल में सचिवालय का घेराव करने निकलेंगे। ऐसे में रांची पुलिस ने सुरक्षा व्यवस्था की पूरी तैयारी कर ली है। भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं को सचिवालय की ओर जाने से रोकने के लिए प्लान को अंतिम रूप दे दिया गया है। शहर के विभिन्न चौक चौराहों पर बैरिकेडिंग की गई है, जिसका जायजा लेने डीआईजी अनूप बिरथरे, डीसी राहुल सिन्हा और एसएसपी किशोर कौशल समेत अन्य वरीय अधिकारी सोमवार को पहुंचे। उन्होंने विभिन्न विभिन्न चौक चौराहों पर लगे बैरिकेडिंग का निरीक्षण लिया। डीसी ने बताया कि विधि व्यवस्था सामान्य रहे और ट्रैफिक में कोई बाधा उत्पन्न न हो, इसको लेकर संस्थाओं को सुदृढ़ किया जा रहा है। वहीं रांची एसएसपी ने बताया कि प्रदर्शन के मद्देनजर अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती भी की जा रही है। Jharkhand के उन्नीस जिलों में आज पेट्रोल के दाम सौ के पार। पेट्रोल डीजल की कीमतें आसमान छू रही है। हर रोज इनकी कीमत में कुछ न कुछ बदलाव होता ही है। Jharkhand के 24 में से उन्नीस जिलों में आज पेट्रोल की कीमतें सौ के पार है, जबकि इक्कीस जिलों में डीजल की कीमतें पंचानवे के पार है। बता दें, Ranchi में आज पेट्रोल की कीमत सौ रुपये अड़सठ पैसा प्रति लीटर है, जबकि डीजल की कीमत पंचानवे रुपये अड़तालीस पैसा है। बता दें, Jharkhand के विभिन्न जिलों में अलग अलग दाम तय हैं। सीए सुमन ने दिखाया लीकेज। हजारीबाग के कोयला व्यवसायी इजहार अंसारी ने लघु व मध्यम उद्योगों के नाम पर मिले सस्ते कोयले को बनारस की मंडी में बेचा है। राज्य सरकार की अनुशंसा पर कोल इंडिया ने इजहार की तेरह कागजी कंपनियों को कोयला आवंटित किया था। वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस में इन कंपनियों को बाईस सौ नौ पॉइंट जीरो आठ एम टी कोयले का लीकेज मिला था। लीकेज दिलाने में सीए सुमन कुमार ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। साथ ही अफसरों के लिए कमीशन की वसूली की थी। ईडी की जांच के दौरान इससे संबंधित सबूत मिले हैं। बिजली बिल की जांच से भी तेरह कंपनियों के बंद होने की पुष्टि हुई है। Jharkhand में बनी 1040 किलोमीटर सड़कें। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2022-23 में Jharkhand में 1040 किलोमीटर सड़कें बनी है। चार जिलों में खाता भी नहीं खुला है। देवघर, गोड्डा, जामताड़ा और Ranchi में एक किलोमीटर भी सड़क नहीं बन सकी है। बताया गया है कि पिछले वित्तीय वर्ष में इन जिलों में पीएमजीएसवाई टू के तहत एक भी काम नहीं था। ऐसे में इन जिलों ने सड़क बनाई ही नहीं। हर साल केंद्र सरकार से सड़क बनाने की स्वीकृति दी जाती है। राज्य सरकार अपने लक्ष्य तय करता है, पर राज्य ने कोई लक्ष्य ही तय नहीं किया है।
बीजेपी के सचिवालय घेराव पर जेएमएम का तंज। झामुमो ने भाजपा द्वारा 11 अप्रैल को सचिवालय के समक्ष प्रदर्शन और महाजुटान को लेकर कटाक्ष किया है। झामुमो के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि पिछले दिनों भाजपा द्वारा कई एजेंसियों से उछल कूद कराई गई, लेकिन नतीजा जब सिफर रहा तो अब इनकी नींद टूटी है। खबर है कि 11 अप्रैल को भाजपा के कार्यक्रम में गोड्डा से एक स्पेशल ट्रेन आ रही है। यह ट्रेन गोड्डा से चलेगी जो dumka, देवघर, जामताड़ा, धनबाद, बोकारो और फिर हटिया रेलवे स्टेशन पर पहुंचेगी। यह ट्रेन 18 डिब्बे की है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा इक्कीस सौ साठ लोग बैठ सकते हैं। इसको दोगुना भी किया जाए तो तैंतालीस सौ बीस लोग पहुंचेंगे। इतनी भीड़ बगल के धुरवा इलाके में प्रसिद्ध शालीमार बाजार में होगी। भाजपा के लोगों को वहीं चौकी लगाकर भाषण देना चाहिए था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.